लोगसबच नौबों की रण भेरी बच चुके है और अब कारिकरताओं की प्रिक्षा की गड़ी आ गई है इसलिए अब कारिकरताओं को लोगसबच नौबों के लिए तयार रहना चाहिए ये बात कॉंग्रे सेव अदल की जिला अध्यक्ष मधनलाल कॉंडल ने सेव अदल के पदर्धिकारियों की बैठक के बाद, पत्तरकारों से बातचीट के दारान कही। उन्होंने कहा कि केंदर की मोदी सरकार ने सब्सदार की नाम पर केवल चल नहीं मिया किंदर की सरकार के दरान देश तरड़ की जंता के लिए पहतर कारे हुए थे लेकिन nd सरकार बनते ही देश में अराजबता जैसा महोड़ आए कि दरवान में जुरूर बोलूँगा यहां पर कोई बीजेपी नाम की कोई सरकार नजर नहीं आ रही है जो जैसे भी कुछ जो कोई दुवाटन किये जा रहे हैं तो आज की डेट में जैराम सरकार जो यहां से बिल्कुल भी पदन लगा रहा है यह नहीं है हर दिन यहां पर मौत्य हो रही है महिलों के साथ शेड़ खानी हो रही है काफी ज्यादा जो कभी अभी जैसे ही एक साल हुआ पूरा हुआ है जिसमें हमारे माननी अरहौल गंदी जियू पजान मांती बनने जा रहे हैं तो आज से हम सेवादालवालों ने यह पनालगा रखा है यहां पर पूरे मजब प्रदेश में अनुराग सर्मा जो सेवादाल के देख्शन के अरगवाई में कौरस पार्टी एक लिया हितियास रिखने जा रही है चारों कि चारों सिट्टे जो कौरस की पार्टी की जोड़ी में डालने जा रहे हैं जैसे हमारी बिलासपुर मे अब ही हाल ही में मुझे कॉंग्रेस सेवादल का महिला जिला ध्यक्ष मिर्त किया गया है इसके लिए मैं सरवप्रथम हमारे अध्यक्ष सुखविंदर सुन सिखो जी का अनुराग सर्मा जी का मदलाल कॉंडल जी का और जितने भी हमारे सेवादल के ब्रिष्ट अधिकारी हैं उन सब का हर दिख धन्यवाद करती हूं कि उन्होंने मुझे इस ओदे के लिए चुना बाकि जो भी मुझे यहां पे अभी मुझे जो जिम्मेबारी मिली है इसको मैं पूरे जोर से निभाने की अपनी भरसक प्रयास करूंगी पुरी इमानदार अभी मुझे जो जो हमाने जो पूर्स में ली है नहीं इसको निभाने का मैं पूरे जो चाहिए